हलो गाईज, वलकम टू पूरी पड़ाई, तो आज हम देखेंगे CSS Selectors, जिसमें हम देखेंगे ID Selectors CSS Selectors आपके किसी भी element के, HTML element के या फिर किसी भी HTML tag के properties change करने के लिए काम में आते हैं, जैसा है उसका color change करना, alignment change करना या फिर इसका size change करना, जिसमें हम ID Selectors देखेंगे, ID Selectors कैसे use होते हैं और वक क्या करते हैं, ID Selector uses the ID Attribute of an HTML element to select the specific element, तो इसमें हम ID Attribute का use करते हैं, कोई element को select करने के लिए, HTML element को select करने के लिए, next हम देखते हैं कैसे, the ID of an element should be unique within a page, जो ID होनी चाहिए आपकी, वो unique होनी चाहिए page में, so the ID Selector uses to select the one unique element, जिससे कि जो ID Selector है, वो एक unique element को select कर पाए, to select an element with a specific ID, write an hash character followed by an ID of an element, आप क्या करेंगे, hash लगाएंगे, उसके बाद character लिखेंगे, मैं बता जाता हूं कैसे, या आप सामने examples देख रहे हैं, जिसमें लिखा हुआ है, hash, para, उसके अंदर लिखा हुआ है, test alignment, center और color, तो जो hash है, hash लगाएंगे सबसे पहला ID के लिए, उसके बाद लगाएंगे para, para लगा सकते हैं, पर कुछ भी लगा सकते हैं, as your wish, कुछ भी लगा सकते हैं, pa, ra लिखा हुआ है, आप ra भी लिख सकते हैं, abcd भी लिख सकते हैं, but notice करने वाली ये बात है, कि an ID name cannot start with the number, number से start नहीं होगा, number बाद में लगा सकते हैं, जैसे a9, a4, 9a नहीं लगा सकते हैं, तो ये कैसे use करेंगे हम देखेंगे अभी, इसके लिए अपना notepad खोलते हैं, notepad में हम यहाँ पर ID लिखेंगे, हम style लगाएंगे starting tag, जो कि मैंने आपको पहले ही बड़ा रखा है, जिसमें कि हम CSS लिखेंगे, और ये हमारा closing tag हो गया, इसके अंदर हम लिखेंगे ID, जैसे हमने यहाँ पर लिखा, कुछ भी लिख सकते हैं, PA लिख देते हैं, या फिर पहरा PA लिख देते हैं, और इसके बाद opening, closing, और यहाँ पर हम color change करते हैं इसका, color हम कर देते हैं blue अभी आप कहीं पर भी ID यूज़ करके, सब चीज़ें कर सकते हैं, जैसे ID लिखा है आपर, ID equal to, ID का नाम PAR, और इसको हम save करेंगे, यहाँ से आप save कर सकते हैं, save as करा, ID selector.html से हम save कर रहे हैं, तो .html लगाने ज़रूरी है, जो कि मैंने आपको बता रखा है, और कोई भी आप नाम दे सकते हैं इसमें, और इसको हम save कर देते हैं, सेफ करने के तुरंद बात हम इसे यहाँ पर देखते हैं, इसका नाम हमने save कर रहा था, ID selector, आप आप देख सकते हैं, ID selector कहाँ पर है, यह रहा, ID selector.html इसको हम open करेंगे, किसी भी ब्राउजर में आप open कर सकते हैं, यहाँ पर Google Chrome में इसे open कर रहा हूँ, यहाँ पर open करते यहाँ आप सामने देख सकते हैं, जो ID selector है, वो blue हो गया है, क्योंकि हमने ID इसमें लगा रखी है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने ID लगा रखी है, अब इस काम करते हैं, इस ID को, यहाँ से cut करते हैं, और इस ID को paragraph में लगाते हैं, और इसको हम क्या करते हैं, save करते ह सेव करने के बाद अगर यहां पर रिलोड करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं चेंजमेंट तो इस तरह से आप ID यूज़ कर सकते हैं अपने अपने एट्रिबूट्स को चेंज करने के लिए अपने HTML, Elements, Text और पूरे Pages को चेंज करने के लिए ID यूज़ कर सकते हैं तो आई होप आपको ID सेलेक्टर सुन में आया होगा तो थैंक यू गाईज मीट में अना नेक्स वीडियो तब तक के लिए गूडबाय your feedback is valuable for all so please comment like and share with your friends thank you